वेलकम बेक टू माई चैनल जैश्रीकेशन जब राधा प्रतूर ने पूछा है नारज जी इसके बाद युद्धु में क्या हुआ ता वाय दैते जलंदर किस प्रकार मारा गया क्रिपया मुझे वह कृथा सुना ये नारज जी बोले जब गिरी राज वहां से अदरश हो तब भगवान ब्रश भध्यतन्य हो गए उन्होंने लोकिता व्यक्त करते हुए बड़ा क्रोथ किया और विश्वता जलंदर से युद्ध करने लगे जलंदर शंकर जी के बाणों को काटने लगा प्रंदू जब काट ना सका तब उसने मोहीत करने के लिए माया की पार्व रूप को देखकर कोई वेदयात उनके सामने खड़ा होने में समर्थ ना हो सका और सब भागने इधर उधर भागने लगे यहां तक कि शुम्ब निशुन भी समर्थ ना हो सके शिव जी ने उन्होंने को साब देकर बड़ा धिकारा और कहा तुम दोनोंने मेरा बड़ा इसमें मैं तुम्हें नहीं मारूंगा परन्तु गौरी तुमको अवश मारेगी शिव जी के ऐसा कहने पर सागर्पुत जलंदर क्रोध से अगनी के समान प्रजल ओधा उसने शिव जी पर घोरवान वर्शाती धर्ती पर अंधकार कर दिया तब उस देते कि ऐसी चिस्टा देख भगवाश अंकर जी भी बड़ी कृति तता उन्होंने अपने 14 अगुष्ट से बनाए हुए सुधर्शन चक्र को चलगा कर उसका सिर्फ काट दिया एक प्रचंद शब्द के साथ उसका सिर्फ प्रत्वी पर गिर गया और अंजन परवत के समान उसके सरीर के दो तथा उनके सरीर का तेज निकल का शंक जी में वैसे ही प्रवेश कर गया जैसे व्रंदा का तेज सरीर में से विविष्ट पार्वती जी में विलीन हो गया जलंधर को मरा देख देवता और सब गंधर प्रसन हो गया और मा शार्दा की प्रेड़ना और स्वयम सहराया इस प देखे के पुरिष रष्टी में महादेव की जय जय कार होने लगी और माता पारवती और माता शार्दी शार्दा के गोड़ों की अनुकमपा से यह सब युद्ध भूमी का खेल समाप्त हुआ उसके तदंतर भगवान विश्णु की माया से अगर आपको मेरे वीडियो अच् अगर को लाइक है सिट्काइब करिए शैर को